Welcome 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 guys, welcome back to your own channel Options Guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। आज की अगर मार्केट देखेंगे तो काफ़ी चॉपी मार्केट हमें देखने को मिली, स्ट्रेट फॉरवर्ड मूव्स नहीं थे मार्केट में, लेकिन अगर आपने हमारा सिंपली सेटअप फॉलो किया था और जो हमने आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स बताए थे उनका आपने अगर वेट किया होगा, राइट एंट्री का अगर आपने वेट किया होगा तो आप बहुत अच्छे ट्रेड्स बना सकते थे। आज निफ्टी देखेंगे तो काइंड ऑफ टॉप कहाँ लगा, मेजर रेजिस्टेंस लेवल पे, जो कल भी मैंने आपको डिफाइन किया था और उससे पहले भी आपको कंटिन्यूस बताया था कि 16400 एक मेजर रेजिस्टेंस लेवल है। एंड अगर आपने उस लेवल को फॉलो किया होगा, आपको पता है मेजर रेजिस्टेंस पे आपको कैसी एंट्री बनानी चाहिए, तो बहुत गजब का फॉल हमें उन लेवल से फिर से देखने को मिला। मॉर्निंग में काइंड ऑफ बुलिश मार्केट थी और ये अप मूव भी हम कैच कर सकते थे, स्पेशली बैंक निफ्टी में, क्योंकि बैंक निफ्टी में काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट मिला था। दिखाएंगे आपको सब कुछ इंट्राडे चार्ट्स पे। फिर उसके बाद कल के लिए क्या ओवरऑल सेटअप होगा, कैसी मार्केट देखने को मिल सकती है, क्या मार्केट यहाँ से अप मूव करने वाली है, क्या ओवरऑल इंपॉर्टेंट लेवल्स है जो मार्केट का ट्रेंड डिसाइड करेंगे, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। बहुत ही सिंपल वे में सारी चीज़ें आपके लिए एक्सप्लेन करेंगे। बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाली है। लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करना है आपको, फटाफट सब्सक्राइब ज़रूर कर ले ताकि डेली आप ऐसा मैजिकल एनालिसिस मिस ना करें जहां बहुत परफेक्टली मार्केट हमारे सेटअप पे डेली वर्क करती है। इंट्राडे मार्केट की अभी बात करेंगे, लेकिन पहले ब्रॉडर मार्केट का अगर आपको आइडिया हो ना तो आप इंट्राडे में भी अच्छे ट्रेड्स ले पाएंगे। ब्रॉडर मार्केट में क्या हो रहा है अभी तक आप देखिए, बैंक निफ्टी निफ्टी दोनों में हमने अच्छे खासे टारगेट दिए हुए थे, बड़े टारगेट्स दिए हुए थे, दोनों में हमारे टारगेट्स अचीव हो चुके थे। ठीक है, जब तक अचीव नहीं हुए थे हमने क्लियरली कहा था मार्केट में सिर्फ फॉल ही आएगा। स्पेशली बैंक निफ्टी में देखो 1850 पॉइंट्स का फॉल, क्लियर कट हम बात कर रहे थे 34,150 लेवल। फ्राइडे को भी अगर आपको याद हो तो मार्केट ऑलमोस्ट 34,600 के आसपास क्लोज हुई थी। वहां पे भी हमने कहा था कि अभी हमारा टारगेट नहीं आया है, तो अभी बैंक निफ्टी में फर्दर स्कोप है फॉल होने का, बैंक निफ्टी टारगेट तक जरूर आएगा। निफ्टी ऑलरेडी आ चुका था टारगेट तक, लेकिन बैंक निफ्टी में अभी भी टारगेट बाकी था, तो हमने बहुत क्लियरली कहा था और एग्जैक्टली देख लीजिए कल हमारे टारगेट्स अचीव हो चुके थे। आज क्या हुआ है मार्केट में, आज भी ओपनिंग काइंड ऑफ नेगेटिव हुई थी, गैप डाउन ओपनिंग हुई, लेकिन इस लेवल को मार्केट ने होल्ड किया है, क्योंकि अगर ब्रेक करेगी तो फर्दर डाउन ट्रेंड में एंटर हो जाएगी। अभी तक क्लियर कट डिस्कशन क्या थी कि मार्केट से फॉल होने वाला है, लेकिन अब ये लेवल मार्केट की डायरेक्शन डिसाइड करेगा। मार्केट को अगर फर्दर फॉल होना है, एक बड़ा फॉल देना है, तो इस लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा, इसके पहले क्लोजिंग देनी पड़ेगी। लेकिन अभी तो मार्केट इसे होल्ड कर रही है, तो ये हमारे लिए पॉजिटिव साइन है। अब करंटली इस लेवल के जब तक हम अबव सस्टेन कर रहे हैं, मार्केट में कोई मेजर फॉल हमें बैंक निफ्टी में तो एक्सपेक्टेड नहीं है, ठीक है, जब तक इस लेवल को हम लोअर साइड अब ब्रेक नहीं करते। तो ब्रॉडर बैंक निफ्टी में ये व्यू पॉइंट है। निफ्टी ब्रॉडर देखेंगे तो निफ्टी में अपोजिट ही सिनेरियो है, लेकिन दोनों जगह अपना वर्क हो रहा है लेवल्स का। बैंक निफ्टी में सपोर्ट है 34,150, निफ्टी में 16,400 तक हमारा टारगेट था, ठीक है, ये ब्रेक भी हो चुका है और कल भी एग्जैक्टली टॉप यहीं लगा था, आपको याद होगा, और आपको बहुत सिंपली मैंने समझाया भी था। पुराने लोगों को तो पहले से ही पता है कि जब कोई मेजर सपोर्ट ब्रेक हो जाता है तो वो मेजर रेजिस्टेंस बन जाता है। पुराने लोगों को तो पहले से हमने काफ़ी बार बताया हुआ है। न्यू लोग हैं तो उनके लिए भी हमने ये समझाया था कि ये रोल रिवर्सल होता है लेवल्स का। अगर लेवल पहले सपोर्ट हो और अगर वो ब्रेक हो जाए तो वो वर्क करेगा रेजिस्टेंस का। एग्जैक्टली वही होते हुए दिख रहा है आपको दो दिन से, एग्जैक्टली परफेक्टली। कल टॉप अच्छा डिसेंट बाउंस आया था 250 पॉइंट्स का। एग्जैक्टली किस लेवल से बाउंस आया था वो भी हमने आपको बताया था, 16140 लेवल, वहां से 250 प्लस पॉइंट का बाउंस आया एग्जैक्टली 16400 तक। मेजर लेवल है, अपने वर्क किया। कल की वीडियो ध्यान से देखी होगी तो आज भी आपको पता था कि लोअर साइड से मार्केट में बाउंस जरूर आ रहा है, लेकिन कहाँ मार्केट रेजिस्टेंस फेस करेगी। एग्जैक्टली फिर से आज का टॉप भी जाके देखो, फिर से एग्जैक्टली टॉप बना है 16400 लेवल, और वहीं से क्या मेजर फॉल देखने को मिला है। तो बहुत अच्छा ट्रेड आप निफ्टी में भी कैच कर सकते थे 16400 के अकॉर्डिंग। और निफ्टी में ओवरऑल ब्रॉडर क्या दिख रहा है कि अगर मार्केट को बुलिश होना है ना तो 16400 का ब्रेकआउट देना पड़ेगा। बार बार हमने यही डिस्कशन की है कि इस लेवल का जब तक ब्रेकआउट नहीं होता ना, मार्केट स्ट्रगल करेगी निफ्टी में। इस लेवल का ब्रेकआउट चाहिए एक फ्रेश बुल रन आने के लिए निफ्टी में, अदरवाइज अपर लेवल से हमें सेल ऑफ देखने को मिलेगा, स्पेशली 16400 से। तो hope both Nifty bank Nifty में ब्रॉडर व्यू आपको क्लियर है, दोनों में अपोजिट व्यू है वैसे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो, वहां सपोर्ट पे यहाँ रेजिस्टेंस पे है, लेकिन फिर भी दोनों ही अपना वर्क कर रहे हैं। बैंक निफ्टी में सपोर्ट अपना वर्क कर रहा है और निफ्टी में रेजिस्टेंस अपना वर्क कर रहा है। तो ये ब्रॉडर मार्केट का व्यू पॉइंट आपको दिया है। अब चलते हैं इंट्राडे क्या करें। कल जो आपको ट्रेड्स बताए थे उन्होंने कैसे वर्क किया एंड ओवरऑल कल के लिए क्या सेटअप है निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों का। तो सबसे पहले देखते हैं बैंक निफ्टी। आप देखो मॉर्निंग से ही लेवल्स पे वर्क हो रहा है, फर्स्ट टिक से ही आप देखेंगे तो गजब से मार्केट लेवल्स पे वर्क कर रही है। मार्केट में स्लाइटली गैप डाउन ओपनिंग जरूर हुई थी, ठीक है, 34,180 लेवल के आसपास, यानी 34,150 हम होल्ड कर रहे थे, वो हमारे लिए पॉजिटिव था। फर्स्ट कैंडल बहुत शार्प अपमूव आया, बहुत शार्प गजब का अपमूव। सिंगल कैंडल ही मोर देन 250 पॉइंट्स का अपमूव देती है। लेकिन आप ध्यान दो लेवल्स पे, यहाँ पे हमारा लेवल क्या है 34,450। कल की वीडियो ध्यान से देखिए तो क्लियरली बताया था कि बैंक निफ्टी को अगर इंट्राडे में एक अच्छा मूव देना है ना तो इस लेवल का ब्रेकआउट देना पड़ेगा। मॉर्निंग से ही देखिए लेवल्स पे ही वर्क हो रहा है। फर्स्ट कैंडल ने बहुत अच्छा मूव दिया 250 प्लस पॉइंट का, लेकिन एग्जैक्टली यही रेजिस्टेंस फेस की नेक्स्ट कैंडल भी यही रेजिस्टेंस फेस करती है, मार्केट में डिप आता है, ठीक है। डिप में भी हम कहाँ तक फॉल होते हैं आप देखिए, बिल्कुल आपके चार्ट्स पे लेवल मार्क है ना, तो कितनी सिंपल है आपके लिए मार्केट। पहली चीज़ हमने आपको सेटअप में बताया था, उसके बाद भी आप ओवरऑल लेवल्स देखिए, अपर लेवल से डिप आ रहा है, रेजिस्टेंस थी यहाँ, बहुत क्लियरली डिफाइन किया था। लोअर साइड 34,250, इस लेवल के अबव है मार्केट, क्या वर्क करेगा लेवल एज अ सपोर्ट का, और एग्जैक्टली वही होता हुआ आपको दिख रहा है। ध्यान से देखो, अपर लेवल पे मार्केट रेजिस्टेंस फेस करती है, जो लेवल हमने बताया भी था कि मार्केट को अगर बुलिश होना है तो इस लेवल का ब्रेकआउट देना पड़ेगा। वो लेवल एज अ रेजिस्टेंस का वर्क करता है, डिप आता है, लेकिन कहाँ तक? Exactly lower side support level तक। परफेक्टली दिख रहा है आप को लेवल टू लेवल वर्क करते हुए। फिर लोअर साइड सपोर्ट लेवल अपना वर्क करता है, बाउंस आता है मार्केट में, ठीक है। और इस बार बाउंस में ये जो हमारा रेजिस्टेंस था ये लेवल ब्रेक होता है, कंफर्मेशन भी मिल जाती है आपको बहुत सिंपली। और फिर हमें बैंक निफ्टी में ट्रेंड देखने को मिलता है। हमने आपको कल की वीडियो में यही समझाया था कि ट्रेंड चाहिए हमें मार्केट में, और ट्रेंड अपसाइड का तब एक्टिवेट होगा जब 34,450 का ब्रेकआउट मिलेगा, और वो ब्रेकआउट मिला और उसके बाद देखो अच्छा अप ट्रेंड हमें देखने को मिला है। अगर हम 34,450 से देखें तो मोर देन 300 पॉइंट्स का बाउंस देखने को मिला है हमें इस लेवल से। और क्लियरली हमने आपको यही ट्रेड बताया था कि बैंक निफ्टी में आपको कॉल में एंट्री बनानी है 34,450 के ब्रेकआउट पे। सिंपली ब्रेकआउट भी मिला है और ब्रेकआउट की कंफर्मेशन भी मिली और उसके बाद एक अच्छा डिसेंट अपमूव देखने को मिला। और ये जो डिप आ रहा है ना, यहाँ पे भी आप बाइंग ही करते। क्यों बाइंग करते? क्योंकि यहाँ सुपर ट्रेंड का सपोर्ट था और वहां से भी आप एक अच्छा अपमूव कैच कर सकते थे। तो बैंक निफ्टी में देखो लेवल टू लेवल ही वर्क हो रहा है मॉर्निंग में, एंड उसके बाद जो हमने ट्रेड दिया उसने भी परफेक्टली वर्क किया। मार्केट दिख जरूर रही है यहाँ पे कि ग्रीन कैंडल रेड कैंडल बहुत ही चॉपी मार्केट है काइंड ऑफ, लेकिन अगर आप सिंपल जो सेटअप आपको दिया है, आपके पास पेशेंस है और अगर आप राइट ट्रेड का वेट करते तो आपको अच्छे डिसेंट ट्रेड्स मिले हैं आज। बहुत परफेक्टली आप देखो ये ट्रेड हमने आपको कहा था, सिंपली आपको इस ट्रेड का वेट करना था और उसके बाद आप बहुत अच्छा अपमूव कैच कर सकते थे। यहाँ पे नेक्स्ट लेवल था 34,600, ये टारगेट भी अचीव हुआ, फर्दर अपमूव भी देखा। नेक्स्ट लेवल था 34,800, ऑलमोस्ट मार्केट यहाँ तक आई, एग्जैक्टली टेस्ट नहीं हुआ, 15-20 पॉइंट्स का यहाँ गैप जरूर रहा, लेकिन ये गैप भी आपको पता रहता, आप यहाँ पे पोजीशंस एग्जिट कर लेते। क्यों कर लेते? क्योंकि इस टाइम निफ्टी अपने एग्जैक्टली रेजिस्टेंस पॉइंट पे था 16,400, इसीलिए बैंक निफ्टी में भी आप टॉप पे एग्जिट कर लेते हैं अपनी कॉल से, जो हमने कॉल का ट्रेड डिस्कस किया था। तो बैंक निफ्टी की इंट्राडे मार्केट देखो परफेक्टली सेटअप पे वर्क कर रही है और डे एंड में 34,450 के आसपास ही क्लोजिंग आई है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट लेवल था इंट्राडे के लिए। मॉर्निंग में वर्क किया, ब्रेकआउट के बाद रैली भी आई, ब्रेकआउट रैली जो आपको बताई थी, और क्लोजिंग में फिर जब डाउनफॉल आया तो इसी लेवल पे ऑलमोस्ट हम क्लोज हुए, इस लेवल को मार्केट ने होल्ड किया है। तो ये तो इंट्राडे मार्केट हो गई, परफेक्ट सेटअप था। आप इससे परफेक्ट क्या सेटअप दें हम आपको? लेवल्स का मैजिक देख लीजिए, चाहे हमने जो आपको ट्रेड सजेस्ट किया वो देख लीजिए, चाहे आप सुपर ट्रेंड से एंट्री देख लीजिए, हर चीज़ ने परफेक्टली वर्क किया है और टॉप पे आप एग्जिट कर सकते थे, ठीक है। तो ये इंट्राडे मार्केट थी। अब कल का क्या सेटअप है बैंक निफ्टी में, तो बहुत सिंपल है। देखो क्या ब्रेकआउट लेवल बताया था आज के लिए 34,450, कल सिंपली याद रखना आपको, अगर मार्केट इस लेवल को होल्ड करती है थर्टी फोर फोर फिफ्टी को, ठीक है, तो आपको कॉल्स और लॉन्ग्स में एंट्री करनी है, मार्केट हमारे लिए बुलिश है। अगर थर्टी फोर फोर फिफ्टी को होल्ड करती है मार्केट तो आपको पुट्स में एंट्री नहीं करनी, कॉल्स में ही एंट्री करनी है। थर्टी फोर फोर फिफ्टी को होल्ड करती है तो टारगेट क्या होंगे, thirty four six hundred and thirty four thousand eight hundred and thirty four eight hundred के बाद डायरेक्टली थर्टी फाइव थाउजेंड। ये हमारे फर्दर रेजिस्टेंस लेवल है और आपके अपसाइड वाले टारगेट्स भी होंगे। बहुत सिंपली बैंक निफ्टी में thirty four four fifty important level है इंट्राडे के लिए, पोजिशनली तो थर्टी फोर वन फिफ्टी है, ठीक है, जो ब्रॉडर मार्केट की डायरेक्शन डिसाइड करेगी, लेकिन सिर्फ इंट्राडे की बात करें तो थर्टी फोर फोर फिफ्टी के अबव मार्केट रहती है तो आपको कॉल्स में एंट्री ढूंढनी है और अपमूव एक्सपेक्टेड है। ये आपके फर्दर लेवल्स और टारगेट्स होने वाले हैं, ठीक है, बहुत सिंपल। लोअर साइड पुट में एंट्री कब बनेगी? आज का डे लो कहाँ बना? ऑलमोस्ट लेवल पे ही बना है हमारे, रैंडमली कहीं नहीं बना, थर्टी फोर टू फिफ्टी, ठीक है। काफ़ी लोगों ने इस लेवल से भी कॉल में एंट्री की परफेक्टली सपोर्ट से, तो ये है सपोर्ट लेवल। तो अगर ये सपोर्ट लोअर साइड ब्रेक हो जाता है तो आपको पुट्स में एंट्री करनी है और लोअर साइड आपका टारगेट होगा थर्टी फोर थाउजेंड, ठीक है। तो दो ट्रेड है, thirty four four fifty market hold करे, थर्टी फोर फोर फिफ्टी के आसपास मिले मार्केट, कॉल में एंट्री बनाओ, thirty four six hundred target, thirty four six hundred का अपसाइड ब्रेकआउट मिले तो भी कॉल में एंट्री बनाओ, thirty four eight hundred target and thirty five thousand target. तो थर्टी फोर फोर फिफ्टी के अबव मार्केट हमारे लिए बुलिश है। Lower side in case thirty four two fifty lower side break होता है तो आपको पुट्स में एंट्री करनी है और टारगेट होगा थर्टी फोर थाउजेंड, ठीक है। ये हमारा एक ही पुट का ट्रेड है। सिंपली ये कल का बैंक निफ्टी का सेटअप है, सिंपल है लेकिन जैकपॉट प्रॉफिट देता है, जैसे आज इस ब्रेकआउट ने दिया आपको। बहुत गजब का रिटर्न मिला होगा, थ्री हंड्रेड पॉइंट्स में बहुत डिसेंट ऑप्शंस में रिटर्न बन जाता है आपका। अब निफ्टी देख लेते हैं कि क्या हुआ, क्या सेटअप था और कैसे ट्रेड्स आप कर सकते थे। ये देखो निफ्टी ओपनिंग यहाँ भी स्लाइटली नेगेटिव हुई थी, मॉर्निंग में अपसाइड मूव आया, यहाँ रेजिस्टेंस था सिक्सटीन थ्री सिक्सटी लेवल, उससे थोड़ा पहले ही मार्केट रेजिस्टेंस फेस करती है, डिप आता है। अब निफ्टी में जो हमारे लेवल्स के अकॉर्डिंग ट्रेड था ना, वो हमने आपको सिंपली बताया था कि सिक्सटीन फोर हंड्रेड एक मेजर रेजिस्टेंस है, इसका ब्रेकआउट मिले तभी कॉल में एंट्री करनी है, या फिर lower side sixteen two twenty lower side break होगा तो आपको पुट्स में एंट्री करनी है। तो सिक्सटीन टू ट्वेंटी कहीं भी ब्रेक नहीं हुआ, इवन टेस्ट ही नहीं हुआ मॉर्निंग में, अपसाइड मूव ही हमें देखने को मिला। अपसाइड में हम कहाँ तक गए, रैली आ रही है बहुत परफेक्टली, चाहे आपने ये रैली कैच की हो या नहीं की हो, लेकिन ये जो पॉइंट है ना, एग्जैक्ट पिन पॉइंट ये लेवल और ये एग्जैक्ट पिन पॉइंट, दो बार आपको मौका मिला है। कल भी एग्जैक्टली यही हुआ था, सिक्सटीन फोर हंड्रेड सेम मार्केट ने उसी चीज़ को रेप्लिकेट किया है, एग्जैक्टली उसी चीज़ को। 16400 कल भी टॉप बना था दो बार लेवल, आज भी एग्जैक्टली वही टॉप बना है। और क्यों बना है? ऐसा नहीं है कि मार्केट यहाँ टॉप बना रही है तो हमने ये आपको लेवल बताया। हम ये लेवल आपसे कंटिन्यूस लास्ट 15 डेज से बात कर रहे हैं। 16400 लेवल पोजिशनल लेवल, इंट्राडे लेवल नहीं है हमारा, ये पोजिशनल लेवल। लेकिन कल भी समझाया था, जब इंट्राडे में मार्केट पोजिशनल लेवल के पास होती है तो वो इंट्राडे में भी वर्क करेगा। और 16400 एग्जैक्टली आपको पता था, कल टॉप बना था, आज फिर से टॉप बना। पहली बार डिप से दिखाया भी कि लेवल एज अ रेजिस्टेंस का वर्क कर रहा है, दोबारा आपको मौका मिला, दोबारा एग्जैक्टली मार्केट वहीं गई, दोबारा मार्केट ने वही रेजिस्टेंस फेस की और फिर से क्या मेजर डाउनफॉल आप कैच कर सकते थे एग्जैक्टली इसी रेजिस्टेंस से, मेजर रेजिस्टेंस से, क्योंकि पोजिशनली इतना इंपॉर्टेंट लेवल है। इंट्राडे का लेवल नहीं था, इंट्राडे में लेवल 16420 था, लेकिन कल भी टॉप यही लगा और आज भी टॉप यही लगा। और बहुत सिंपली एक्सप्लेन किया था आपको कि बहुत मेजर रेजिस्टेंस है ये। मार्केट को अगर रैली करनी है ना सच में तो इसका ब्रेकआउट देना पड़ेगा, अदरवाइज ये ऐसे ही वर्क करेगा। कल भी मेजर डाउनफॉल आया यहाँ से और आज भी देखो गजब का फॉल, ऑलमोस्ट 200 पॉइंट्स का फॉल आया। एग्जैक्टली टॉप पता था आपको मार्केट का। अगर आप कॉल्स में एंट्री कर चुके थे तो आपको पता था एग्जिट कहाँ करना है, और आपको फ्रेश पुट्स में एंट्री बनानी थी तो आप वो भी टॉप से बना सकते थे एग्जैक्टली इसी लेवल से। तो दोनों ही जगह लेवल्स ने मैजिकली वर्क किया, जो भी हमने आपको सेटअप दिया उसके अकॉर्डिंग देखेंगे मैजिकली मार्केट में वर्क किया। तो ये इंट्राडे मार्केट थी, परफेक्टली 16400 ने मैजिकली वर्क किया, जो हमारा पोजिशनल मेजर लेवल है। अब कल के लिए निफ्टी में क्या सेटअप है, क्या लेवल्स होंगे और कैसे ट्रेड्स बनाने हैं, उनकी बात कर लेते हैं। तो इमीडिएट सपोर्ट 16220 लेवल है, उसके बाद 16140 एंड 16140 के बाद एक मेजर फॉल आएगा मार्केट में। अगर कभी भी 16140 ब्रेक होता है तो डायरेक्टली 16,000, यहाँ पे एक जोन है 15970 से 16,000। ये सारे हमारे सपोर्ट लेवल्स हैं। रेजिस्टेंस की बात करें तो अब 16300 फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल होगा, उसके बाद 16360 एंड 16420 इंट्राडे लेवल है, लेकिन आपको 16400 भी ध्यान रखना है, बार बार कह रहा हूँ क्योंकि पोजिशनल लेवल है। तो जब मेजर पोजिशनल लेवल के पास आती है मार्केट तो वहाँ आपको ज़रूर ध्यान रखना है, इंट्राडे में भी वो लेवल वर्क करता है। तो ये सारे लेवल्स हैं। ट्रेड बहुत सिंपल है, कल भी आपको यही बताया था कि मार्केट को अगर वीक होना है 16220 के बिलो आपको पुट्स में एंट्री करनी है, 16140 आपका पहला टारगेट होगा। और यहाँ फिर मार्केट के पास एक मेजर सपोर्ट है, इसके पास आपको मिले मार्केट तो पहली बार कॉल में एंट्री बनाओ। 16140 इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, यहाँ मिल गई मार्केट आपको, पहली चीज़ फॉल कैच करो, इसके बिलो पुट्स में एंट्री, ये टारगेट होगा आपको। और यहाँ पे 16140 एक अच्छा डिसेंट सपोर्ट है, यहाँ पे कॉल में एंट्री करो। 30 पॉइंट का एसएल कल भी आपको बताया था, 1610 आपका एसएल होगा। और अगर ये एसएल हिट होता है तो पोजीशंस आपको चेंज कर लेनी है, आपको ये मान लेना है कि 16140 लेवल लोअर साइड ब्रेक हो चुका है और मार्केट फर्दर फॉल होगी, फिर आपको पुट्स में एंट्री करनी है सिक्सटीन थाउजेंड टारगेट के लिए। कल भी वीडियो देखी होगी तो सेम ट्रेड था और कल बहुत डिटेल में एग्जैक्टली ये एक्सप्लेन किया था, पर आज लोअर साइड मार्केट आई ही नहीं तो इन लेवल्स का कोई यूज़ नहीं हुआ, लेकिन सेम सेटअप है लोअर साइड। सिक्सटीन टू ट्वेंटी के बिलो पुट्स में एंट्री, सिक्सटीन वन फोर्टी टारगेट, और सिक्सटीन वन फोर्टी पे पहली बार आपको कॉल्स में एंट्री करनी है, और अगर वो लेवल ब्रेक होता है तो फिर अपनी कॉल की एंट्री को चेंज कर लो, एस एल हिट होगा आपका कॉल वाले ट्रेड में, और अपनी पोजीशंस को फ्लिप करके आपको पुट्स में एंट्री कर लेनी है सिक्सटीन थाउजेंड टारगेट के लिए। ठीक है, ये लोअर साइड सेटअप है। कॉल में एंट्री देखो, कॉल में एंट्री बार बार कह रहा हूँ, ब्रेकआउट मिलने दो ना, फिर आराम से करेंगे कॉल में एंट्री। सिक्सटीन फोर हंड्रेड का ब्रेकआउट मिलेगा तब कॉल में एंट्री करेंगे, फिर हमारे लिए पोजिशनली भी बुलिश हो जाएगी ना मार्केट, तो मज़ा है कॉल में एंट्री करने का। वरना ऐसा ही होगा इंट्राडे में मार्केट अप मूव भी जाए करेगी ना, फिर देखो डे एंड में क्या हाल हो रहा है, सारे गेन्स गिव अप कर दिए, मेजर फॉल आया, एग्जैक्टली लेवल से आया है, लेकिन मार्केट अपर लेवल पे सस्टेन नहीं कर पा रही। क्यों? क्योंकि ये मेजर लेवल है यार, इसके बिलो मार्केट बेयरिश है, इसका ब्रेकआउट चाहिए हमें बुलिश होना है तो। तो कल के लिए भी सिक्सटीन फोर हंड्रेड के अबव अगर ब्रेकआउट मिलेगा तो ही कॉल में एंट्री करनी है। ठीक है, वेट करेंगे जब तक सिक्सटीन फोर हंड्रेड ब्रेक नहीं हो रहा, अपसाइड के कॉल की एंट्री को अवॉइड कर सकते हैं आप निफ्टी में। बैंक निफ्टी में लो ना कॉल की एंट्री, आज का ट्रेड भी था, बताया था ना, थर्टी फोर फोर फिफ्टी के अबव बनाओ कॉल में एंट्री, मिली कॉल में एंट्री और जैकपॉट रिटर्न भी मिला, मोर देन थ्री हंड्रेड पॉइंट्स की रैली मिली। लेकिन वो निफ्टी में नहीं बनता ट्रेड, तो बैंक निफ्टी में बनता है, बैंक निफ्टी में लो, क्यों यहाँ पे पंगे लेने हैं जब हमारे पास एक मेजर रेजिस्टेंस है यहाँ पे। ठीक है, तो सेटअप आपको क्लियर होगा, तो सारे लेवल्स परफेक्टली वर्क कर रहे हैं, बस आपको राइट ट्रेड और राइट लेवल का वेट करना है, वरना हर जगह ट्रेड आज तो बनाते ना तो आज तो आप फंसते ही। देखो मॉर्निंग में अप मूव आया, ऐसा लगा मार्केट भाग जाएगी, लेकिन फिर डिप आया, फिर अप मूव, फिर यहाँ पे देखो choppy market, stop loss hunting होती, फिर यहाँ पे भी स्ट्रेट फॉरवर्ड मूव्स नहीं है, एग्जैक्टली लेवल का वेट करना पड़ता आपको, अदरवाइज बहुत स्टॉप लॉस हिट हुए होंगे अगर आपने आज हर जगह ट्रेड बनाने की कोशिश की होगी तो। और थैंक यू सो मच, कल की वीडियो में आपने लाइक टारगेट कंप्लीट कर दिया, होप आपको आज की वीडियो भी अच्छी लगी होगी, तो लाइक ज़रूर कर दें। फिर से ट्वेल्व हंड्रेड लाइक्स का टारगेट है, होप आप कंप्लीट कर देंगे। कोई क्वेरी है कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। इसके अलावा चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye, take care.